Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखेंगे पर्यावरण अध्ययन। पर्यावरण अध्ययन में हम 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे और ये बताऊं कि अभ्यास का ये हमारा सेट तीन होगा। इससे पीछे हम दो सेट्स देख चुके हैं। जिन लोगों ने न देखा हो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है, एक बार आप उसे भी देख लीजिए। और यहाँ के जो हमने प्रश्न लिए हैं इस सेट में आपके 2017 के 18 के बुकलेट से उठाए हैं और साथ ही इसके अलावा कुछ अन्य प्रश्न भी हैं। तो आइए देखते हैं इन प्रश्नों को। पहला प्रश्न हमने लिया है, पर्यावरण की परिभाषा क्या है। देखिए ऑप्शंस देखिए, एबायोटिक एवं बायोटिक घटक हैं, समुद्र तल के नीचे पृथ्वी पर वस्तु है, जो चीज़ें हमको घेरती हैं या फिर कोई नहीं। तो देखिए पर्यावरण क्या है, जिससे हम घिरे हैं वही पर्यावरण कहलाता है और इसमें बहुत सारे घटक आते हैं। तो ऑप्शन तीन देखिए यहाँ से सही होगा कि जो चीज़ें हमको घेरती हैं वो क्या कहलाती है, आपकी पर्यावरण की डेफिनेशन के अंतर्गत आती है। दूसरा प्रश्न देखिए, दूसरा प्रश्न है यहाँ पर, आपसी संबंध का शाब्दिक अर्थ है प्रत्येक परिस्थिति में एक दूसरा का साथ देना, एक दूसरे के साथ खाना खाना, एक दूसरे के साथ रहना या एक दूसरे के साथ चलना। तो आपसी जो संबंध होता है वो होता है एक दूसरे का साथ देना। ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही होगा। तीसरा प्रश्न देखिए दिया है, किस गैस के वर्षा के पानी में घुलने से वर्षा का जल अम्लीय हो जाता है, और ये आपका 2018 के एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। Hydrogen peroxide, nitrogen monoxide, carbon dioxide या फिर सल्फर डाइऑक्साइड। तो अम्लीय गैस, जो अम्लीय वर्षा होती है वो सल्फर डाइऑक्साइड के पानी में घुलने की वजह से होती है, इसलिए ऑप्शन चार आपका यहाँ पे सही है। आगे देखिए चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न है कि शारदा एक्ट का संबंध निम्न में से किससे है? बाल विवाह से, दहेज प्रथा से, बाल श्रम से या फिर अनिवार्य शिक्षण से। तो शारदा एक्ट का जो संबंध है वो बाल विवाह से है। ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही है। आगे देखिए दिया है, चट्टानों के टुकड़ों के टूट टूट कर सूक्ष्म कणों में परिवर्तित होने को कहते हैं। अपक्षय, अपरदन, खनिजीकरण, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दो तो देखिए आपके यहाँ से गलत हो गया। अब कंफ्यूजन है कि अपक्षय है या अपरदन। अपरदन होता है जो बाह्य क्रियाओं के कारण उन्हें तोड़ा जाता है, यानी कि खंडित किया जाता है और उसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जाता है। तो यहाँ एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने की बात नहीं कही जा रही है, वह कही जा रही है कि वो एक ही जगह पर अपने स्थान पर टूट के बिखरते हैं। तो वह अपक्षय होता है जो मौसम ताप के कारण क्या होता है, स्वतः ही अपने आप वहाँ पे टूट कर टूट जाते हैं, तो इन्हें हम कहते हैं अपक्षय। ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर, पर्यावरण को बचाने के लिए चिपको आंदोलन से कौन सा राज्य जुड़ा है? ये आपका 2017 के एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। उत्तर प्रदेश, झारखंड, उत्तराखंड और छत्तीसगढ़। तो देखिए पर्यावरण को बचाने के लिए जो चिपको आंदोलन चलाया था वो उत्तराखंड के चमोली जिले से चलाया गया था और इससे जो जिन्होंने ये चलाया था उनका नाम था सुंदरलाल बहुगुणा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि सरकारी एवं निजी कार्यालयों में धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाया गया है। ये चीज़ आप बहुत जगह देखते होंगे, सरकारी स्थानों पर या फिर जो प्राइवेट निजी कंपनियां होती हैं उसके बाहर लिखा होता है कि धूम्रपान करना निषेध है। तो ये कब लागू किया था? 2 अक्टूबर 2007 में, 2 अक्टूबर 2008 में, 2 अक्टूबर 2009 में या फिर 2 अक्टूबर 2010 में। तो देखिए इसका सही ऑप्शन 2 है, यानी कि 2 अक्टूबर 2008 में आ, सभी जगह धूम्रपान का सेवन करना प्रतिबंधित कर दिया गया था। अगला प्रश्न देखिए, अगला हैगा लोकसभा, और ये प्रश्न आपका 2018 के एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत की जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही है। अगला देखिए, अगला का प्रश्न है कि पारिस्थितिक तंत्र की सर्वप्रथम विचारधारा दी थी ईपी ओडम ने, एजी टेंसिल ने, आर मिश्रा ने और परकिंजी ने। तो टेंसिले ने पारिस्थितिक तंत्र की जो सर्वप्रथम विचारधारा दी थी उन्होंने। अगला प्रश्न देखिए, खाद्य श्रृंखला में मनुष्य है, आपको बताना है किस नंबर पे है, वह उत्पादक कहलाता है, उपभोक्ता, अपघटक या इनमें से कोई नहीं। तो खाद्य श्रृंखला में मानव उपभोक्ता कहलाता है। ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही है। पृथ्वी पर पहुंचने से पहले ओजोन परत किन किरणों को अवशोषित करती है? और ये प्रश्न आपका 2017 में पूछा गया प्रश्न है। गामा किरणें, एक्स किरणें, पराबैंगनी किरणें और बीटा किरणें। तो इसका ऑप्शन तीन देखिए सही है कि जो पराबैंगनी किरणें होती हैं इन्हें ओजोन परत अवशोषित करती है, ऑप्शन तीन। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि वन पारिस्थितिकी तंत्र में संख्या का पिरामिड होता है, सीधा, उल्टा, उल्टा या सीधा दोनों या फिर चौथा। तो यहाँ से इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा दूसरा, सीधा बनता है। कैसे? देखिए पिरामिड इस तरीके से बनता है। तो क्या है, जिसकी संख्या के बेस पर तो छोटे पौधे होते हैं वो सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, फिर उनसे बड़े पौधे कम पाए जाते हैं और बड़े पौधे कम, और जो सबसे बड़े पौधे होते हैं उस जंगल में या उस वन में सबसे कम पाए जाते हैं। तो ये क्या देख रहे हैं आप, सीधा पिरामिड बन रहा है। अगला प्रश्न देखिए, यदि जैव मंडल में कार्बन डाइऑक्साइड निकाल दी जाए तो सर्वप्रथम कौन से जीव प्रभावी होंगे? कौन से जीवों पर इफेक्ट पड़ेगा अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड को हटा दें? प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता, तृतीय उपभोक्ता या फिर प्राथमिक उत्पादक। देखिए उत्पादक हैं जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस को लेकर अपना भोजन बनाते हैं, तो प्राथमिक उत्पादक जो होंगे सबसे ज़्यादा प्रभावित होंगे। अगला प्रश्न देखिए, कौन सी ग्रीन हाउस गैस वातावरण में सबसे अधिक मात्रा में उपस्थित है? और ये आपका 2018 के एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। प्रोपेन, एथेन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर मैथेन। तो वातावरण में सबसे ज़्यादा कौन सी ग्रीन हाउस में है? आपकी ऑप्शन सी यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस सबसे अधिक मात्रा में है, और यही कारण है कि आपका जो टेम्परेचर है वो दिनों दिन बढ़ रहा है।
अगला प्रश्न है, सहभोजिता है एक, क्या है आपको बताना है? विकल्पीय संबंध, सॉरी अविकल्पीय संबंध, विकल्पीय संबंध, परजीवी संबंध और सहजीवी संबंध। सह तो सह में होता है सात, तो यहाँ से ऑप्शन चार तो आपका गलत हो गया। परजीवी सहभोजी दिया है, सह में साथ साथ जो भोजन के लिए एक दूसरे पर डिपेंड हो, तो परजीवी भी नहीं होगा। परजीवी दूसरे पर डिपेंड होता है लेकिन जिस पर वो डिपेंड है उस पर वो डिपेंड नहीं होता। देखिए यहाँ से बच्चे आपको अविकल्पी संबंध और विकल्पी संबंध, तो देखिए सहभोजिता में होता है कि साथ साथ वो एक दूसरे के लिए भोजन कुछ न कुछ देते हैं उस रूप में। तो यहाँ पे उनके पास एक विकल्प होता है दूसरे के साथ रहने के लिए कि हम आपकी यह हेल्प करते हैं और वो दूसरा उसके लिए कुछ न कुछ दूसरी हेल्प करता है। तो यहाँ से ऑप्शन दो आपका सही होगा कि विकल्पीय संबंध। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न दिया है कि जलीय पौधे कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करते हैं, सीधे वातावरण से, जल से, कैल्शियम कार्बोनेट से या इनमें से कोई नहीं। तो जलीय पौधे जो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं वो डायरेक्ट जल से लेते हैं। ऑप्शन दो आपका सही है। आगे देखिए दिया है लोकसभा के चुनाव हेतु अधिसूचना कौन जारी करता है, और ये 2018 के एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। भारत का निर्वाचन आयोग करता है, कहीं और जाने की जरूरत नहीं, सीधे सीधे भारत का निर्वाचन आयोग। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न दिया है जीवों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, और ये प्रश्न आपका 2017 के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। इटियोलॉजी, नियोलॉजी, इथोलॉजी या डेमोलॉजी। तो देखिए जीवों का अध्ययन जिस में किया जाता है उस व्यवहार को क्या कहते हैं, तो वो कहलाता है इथोलॉजी। ऑप्शन तीन आपका सही है यहाँ पर। अगला प्रश्न है किस जीव में रंग बदलने का गुण होता है? गिरगिट में, टिड्डा, छिपकली, तितली। तो आप जानते हो कि गिरगिट में अपने शरीर का रंग बदलने की क्षमता होती है। अगला प्रश्न है आलू है, आलू क्या है बता सकते हैं? जड़, तना, फल या बीज। आलू क्या है? तना है, क्योंकि इसी में से फिर नई शाखाएं निकलती हैं जो नए पौधे का रूप लेती हैं। बाईसवां है गंदा पानी पीने से कौन सा रोग उत्पन्न होता है? मलेरिया, डेंगू, डायरिया या बुखार। तो मलेरिया और डेंगू तो वह है जो गंदे पानी में उपजते हैं, मच्छर उनसे होता है। बुखार अलग हो जाता है आपका, डायरिया है जो गंदे पानी पीने की वजह से होता है। तो ऑप्शन तीन आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय गैंडा कहाँ संरक्षित है? और ये प्रश्न आपका 2018 के एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। Corbett national park, Kaziranga national park, Bandipur national park और गिर गिर में आपके एशियाई शेर हैं। काजीरंगा नेशनल पार्क में आपके भारतीय गैंडे हैं, संरक्षित किए जाते हैं। अगला है ऐसा पौधा जिसे कलम लगाकर उगाया जा सकता है, कौन सा है वो पौधा? आंवला है, केला, आम या नीम। तो आम एक ऐसा पौधा है जिसे हम कलम के माध्यम से भी लगा सकते हैं। ऑप्शन तीन आपका सही होगा। पच्चीसवां प्रश्न देखिए दिया है 2017 के एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है ये, एलपीजी का संक्षिप्त रूप है। तो एलपीजी का संक्षिप्त रूप है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। ऑप्शन तीन आपका यहाँ पे सही है। आगे देखिए, अंधे लोगों के लिए कौन सी लिपि का प्रयोग किया जाता है? ब्रेल लिपि, देवनागरी लिपि, संदेश या संकेतों के प्रयोग से। तो जो अंधे लोगों की पढ़ाई की जाती है वो ब्रेल लिपि के माध्यम से की जाती है। तो ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, लूनी नदी कहाँ से निकलती है? विंध्याचल पर्वत से, अमरकंटक से, अरावली की श्रेणियों से, फिर या फिर आपका दिया है चौथा सतपुड़ा की श्रेणियों से। तो लूनी नदी कहाँ है? राजस्थान में आती है और ये अरावली की श्रेणियों से निकलती है। ऑप्शन तीन आपका सही है। अगला प्रश्न देखिए, खेल दिवस मनाया जाता है। तो खेल दिवस आप जानते हैं मेजर ध्यानचंद जी के जन्मदिन से ये मनाया जाता है और मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता है। और इनका जन्मदिन किस दिन था, यानी कि खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? उनतीस अगस्त को। ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही है। अगला देखिए, पंचायतों में स्त्रियों के लिए कितना आरक्षण है? एक तिहाई, एक बटा तीन लिख सकते हैं, फिर दो चौथाई यानी कि दो बटे चार, एक चौथाई, एक बटे चार या फिर पचास परसेंट। तो देखिए एक पंचायतों में स्त्रियों की जो भूमिका है वो एक तिहाई है, यानी कि ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही, यानी कि सौ में तैंतीस परसेंट आपकी स्त्रियों की सीटें होंगी। अगला है, आखिरी प्रश्न है ये, रेल की सूची में आता है संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन चार तो आपका गलत हो गया। देखिए एक ही है, संघ सूची और राज्य सूची। संघ जो केंद्र सरकार के द्वारा चलाई जाती है, राज्य जो राज्य सरकार के द्वारा चलाई, और कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसे राज्य और संघ दोनों ही चलाते हैं। तो रेल आपका संघ सूची में आता है, ऑप्शन एक आपका यहाँ से सही है। तो फ्रेंड्स आपको ये प्रश्न कैसे लगे एक बार कमेंट करके हमको ज़रूर बताएं। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।